आप देख रहे हैं सम्विधान और कानू स्के लाइव नियूज तरीके से बनाया गया था ताजियों के साथ अखाड़े में भी आगे चल रहे थे जलूस में सामिल अखाड़ों के ताजियेदारों ने अपने अपनी कर्तब में भी दिखाए वहीं सभी ताजिये तक्या चौक से उठकर एरोरा नगर होते हुए बूढ़ा दे ही पहुंचे सबी ताजियों का मिलान वा मिलान के बाद कर्वला करत पहुंच गो ठंड razor को ठंडय किया गया आप को टान्दि के मोहरम घंप और मारलका महिना होता है स्ल्जाम धिखाड़ों के पहला महिना हना होता है मुहर्रम का दिवार हमारे इमाने हुसेन की सहाधत पे मनाया जाता है जो कि हमारे दिल को बचाने के लिए इमाने हुसेन सहाधत नसीब की है और यह 9 और 10 मुहरम को मनाया जाता है जो कि हमारे पुरे आरोरा में फुल सोरा ताजिया है जो तिकरा खरंजा, आतकिया डुमान और चुंगी पर भूडा देई, पठानी डोला और पुरे नगर से सोरा ताजिया पुरे निकाले जाते हैं पुरे नगर से भ्रमर करते हुए हमारे आरोरा के एक चुंगी तिराहे पर आकर इसका जुलूस बहुत धूम धान से मनाया जाता है जो कि हर साल की भाती इस साल भी हम लोग इसे धूम धान से मना रहे हैं मेरा नाम सोनु हसनी है है ट्या मुहराम पतन हुसान की आज में करोला के जंग के कारण सहीद हुये उंके करण ये महरम का तरवार मनाया जयता ये कब से मनाया जा रहा है ये मेरे जानकारी में जो मेरी ताजिया बनती है वो लगभख साड़े 4500 वर्थ के बीश से पहले आ रहे है यह ताजिया कहां तक ले जाया जाता है यह ताजिया हमारे इमाम चौंप पे बुड़ा दीज करवला तक जाएगी जास्ते में जगा जगा चौपर में महुली मानेपूर आती है उसे मिलान होता है फिर बुड़ा दीज में उभी पर की ताजिया आती है वहां मिलान होता है मिलान होने के बाद तो फिर वहां से करवला के लिए लोग प्रस्तान करते है यहां पर ताजिया की संख्या कितनी हो? यहां ताजिया की संख्या मेरे जिखे जवानी पिरियड में जो हमने जंती किया था 36 था कुछ सालों बाद 22-23 हो गए आज 16-17 ताजिया की संख्या क्या नाम है आपका? खबरों के लेटेस्ट अपडेट के लिए इसी तरह हमारे साथ जोड़े रहें और इस वीडियो को जाद से जादा शेयर करें